आई आज बात करते हैं सबकॉंशेतन माइन या अवचेतन मन की मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्रेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ठी तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैट्टिस करता हूँ लोग दिन भर अपने अवचेतन मन को सबकॉंशेस माइन को कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ नेगेटिव सूचना है देते रहते हैं हमारा अवचेतन मन सबकॉंशेस माइन वो कभी बहस नहीं करता जो आप बोलेंगी उसका उस फिकार कर लेता है अवचेतन मन मजाक भी समझता नहीं है कि अपने आप से कुछ मजाक कर रहे हैं यह भी समझता नहीं हो आप यदि अपने आप से बोल रहे हैं कि मैं यह नहीं कर सकता मेरी उम्र जादा हो गई है या मैं जिम्मेदारी नहीं उठा सकता या मेरा जो घर है वो गलत जगह पे है और घर में लोग गलत है वो ठीक जगह पे नहीं है लोग भी ठीक नहीं है मैं जो लोग मेरे आसपास के वो सही मैंने चुना नहीं है या सही लोग मेरे आसपास में नहीं है अभी कोई रास्ता बचा नहीं है, मैं तो फस गया हूं, या मेरा खेल खत्म हो चुका है, या मैं बहुत confuse में हूँ, मैं ज्यादा खर्चा नहीं कर सकता, मैं महेंगी चीज खरीद नहीं कर सकता, या मैं एफोर्ड नहीं कर सकता इतनी ज्यादा महेंगी चीजे या मैं मेरे घर का किराया नहीं दे सकूँगा मेरे नोकरी छुट जाएगी या मतलब इतने सारे जो बाते जो है कि मैं यह नहीं कर सकता उसके बदले आप यह जो निगेटिव सेजेशन देते रहते हैं अथि आपको बोल रहे है तो मैं आपको यह बोल रहा हूं कि अचतेतन मद को बार-बार भीस इहीं देन मैं मेरे कोई भी काम कर सकता हूं और मेरे लिए काम आसान है यह बार बार कैते हैं और उसका visualization भी करते है उसके प्रती actions भी लेते है तो दुनिया के कोई भी चीज आप हासिल करोगे तो आज से नकारात्मक वाक्य नकारात्मक sentences बोलना बंद करने का है क्योंकि और चतन मन को यह मालूम नहीं कि यह वास्तों में है कि आप अपने आपसे इसी बोल रहे है उसको लगता कि जो आप बोल रहे है जो अंदर घुसरा है वह सही तो अपने आपसे negativity बाते बोलने का नहीं अपने आपसे अपन डालोगे तो आप सफल हो जाएगे आपको अच्छा लागा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो थैंक्यू बेरी मच्छ